जय हिंद प्यारे बच्चों, welcome to Bharatvarsh classes. कैसे हो बच्चा आप सभी? आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, एक शानदार तरीके से अपनी पढ़ाई को कर रहे होंगे। तो प्यारे बच्चों, हम लोग कक्षा पाँच jcert पर्यावरण अध्ययन पाठ्यपुस्तक हमारी दुनिया में पाठ सत्रह तक के प्रश्नों को हल कर चुके थे। पाठ सत्रह का नाम है चढ़ाई पहाड़ की। इसके संबंधित सारे प्रश्न उत्तर को हमने हल किया था। जितने भी बच्चों ने उन वीडियोस को नहीं देखा है तो आप लोग यहाँ पे आई बटन में क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हो और अपने नोट्स बना सकते हो। प्यारे बच्चों, आज हम पढ़ेंगे पाठ अट्ठारह। पाठ अट्ठारह का नाम है अंतरिक्ष से। इस पाठ से संबंधित हम सभी प्रश्न उत्तर को करने वाले हैं। तो चलिए प्रारंभ करते हैं। प्रश्न पहला आप सभी के सामने है, चर्चा करो। हम धरती पर कैसे रहते हैं? यदि धरती गोल है तो हम गिरते क्यों नहीं? ठीक है, बहुत ही अच्छा प्रश्न है। जैसे आप बात करो, जैसे आप गेंद खेल रहे हो, ठीक है, इस प्रश्न को मैं एक उदाहरण से समझाता हूँ। जैसे आप गेंद खेलते हो तो गेंद को आप क्या करते हो, बहुत बार ऊपर फेंकते हो, बहुत तेज़ी से आप ऊपर फेंकते हो, तो आप देखोगे कि गेंद कुछ ऊपर, कुछ दूरी तक जाके, कुछ ऊपर तक जाके फिर वापस गेंद बहुत तेज़ी से नीचे गिरती है। ऐसा क्यों होता है? ठीक है, आप गेंद की बात करो, फुटबॉल की बात करो, या फिर आप एक सिक्के को भी उछालो तो फिर वह नीचे गिरता है। ऐसा क्यों होता है कि वह नीचे गिरता है, वह ऊपर ही क्यों नहीं उड़ता रहता? तो बच्चों, पृथ्वी पर एक बल होता है जिसे बोलते हैं गुरुत्वाकर्षण बल। गुरुत्वाकर्षण बल के कारण हम सभी पृथ्वी से बंधे हुए हैं, इसीलिए हम गिरते नहीं हैं। यहाँ पे यही लिख लेंगे, लिखेंगे हम गुरुत्वाकर्षण बल से पृथ्वी से बंधे हैं। ठीक है, गुरुत्वाकर्षण बल से हम लोग पृथ्वी से बंधे हैं, ये आपको लिख लेना है। अगला प्रश्न है, अंतरिक्ष में पृथ्वी के चारों ओर घूमती यान में हर चीज़ तैरती क्यों रहती है? तो यहाँ पे लिखना है आपको बच्चों, क्योंकि अंतरिक्ष में निर्वात होता है, वहाँ गुरुत्वाकर्षण बल नहीं होता है। तो जहाँ गुरुत्वाकर्षण बल नहीं होगा वहाँ पे जो चीज़ तैर रही है वो तैरती रहेगी। यानी आप वहाँ पे एक गेंद को उछलाओगे तो वापस वह नीचे आएगा ही नहीं, क्योंकि नीचे आने के लिए उसे एक बल खींचता है, उसका नाम है गुरुत्वाकर्षण बल। वहाँ पे गुरुत्वाकर्षण बल है ही नहीं, तो जो चीज़ तैर रहा है वह तैरते रहेगा। ठीक है, तो ये आप लोग नोट कर लीजिए। अगला प्रश्न करते हैं। अगला प्रश्न दिया गया है, आपके सामने एक ग्लोब है, उसमें उसमें लिखा हुआ है, आ, समुद्र का लिखा हुआ है। यहाँ है कहाँ कहाँ समुद्र है, तो यहाँ आप लोग लिखिए पृथ्वी के तीन बट्टे चार भाग में समुद्र है, तीन चौथाई भाग में समुद्र यहाँ पे है। ग्लोब और इस फोटो में क्या अंतर है? आप देखो ग्लोब, ग्लोब क्या है, वो पृथ्वी का एक मॉडल है, पृथ्वी के जैसे एकदम गोल है।
ठीक है, थ्री डी आकृति है, जबकि फोटो जो होता है, मानचित्र नक्शा होता है, वो टू डी आकृति होती है। यहाँ लिखिए, ग्लोब पृथ्वी का एक मॉडल है, परंतु यह एक समतल सतह पर दर्शाया गया है। अपने देश भारत को पहचानो। आपको नक्शे पर भी अपने देश भारत को पहचानना है और आपको ग्लोब पर भी अपने देश भारत को पहचानना है। ये क्रियाकलाप आप अपने से कीजिए। अगला है चांद से संबंधित प्रश्न, क्या चांद सिक्के की तरह चपटा होगा या बॉल की तरह गोल? तो यहाँ लिखिए, चांद बॉल की तरह गोल होगा। अगला प्रश्न है, क्या चांद रोज एक ही समय पर निकलता है? तो बात करें सूर्य की और यहाँ पे चांद की, तो कुछ समय, कुछ यहाँ पे मिनट का फ़र्क होता है। तो लिखेंगे नहीं, चांद हर दिन अलग-अलग समय पर निकलता है। दिन में हमें चांद चांद तारे आसानी से क्यों नहीं दिखते, जबकि दिन में भी चांद तारे दिखने चाहिए, क्यों नहीं दिखते? तो यहाँ पे लिखेंगे बच्चा, दिन में सूर्य की रोशनी में चांद छुप जाता है, इसीलिए हम चांद तारे को आसानी से नहीं देख सकते। सूर्य की रोशनी इतनी अधिक होती है कि उसकी रोशनी में सब कुछ ढक जाता है, वो नज़र नहीं आता है। नेक्स्ट यहाँ पे दे रखा है प्रश्न, चांद पर शहर बसाने की तैयारी चल रही है, क्या यह संभव है? क्वेश्चन मार्क। अब आप अपने से सोचिए, क्या यह संभव है? तो यहाँ पे बताइए बच्चा, क्या मानव के लिए कोई भी कार्य असंभव है? मैं बात करूँ यहाँ पे एक हवाई जहाज़ की, तो क्या कई वर्षों पहले, यहाँ से मैं बात करूँ, कई वर्षों पहले किसी ने सोचा था कि एक ऐसा यान भी होगा जिसमें हम लोग बैठकर एक दूसरे, एक स्थान से दूसरे स्थान पंछियों की तरह उड़कर जाएंगे और एक साथ कई लोग बैठकर जाएंगे। कई किसी ने सोचा था? नहीं सोचा था, लेकिन मानव ने यह संभव कर दिखाया। किसी ने सोचा था कि हम यहाँ से किसी दूसरे देश में स्थित जो बहुत हजारों हजारों किलोमीटर दूर है उसे हम लोग बात कर सकेंगे विदाउट सेकेंड? किसी ने सोचा था? नहीं सोचा था, लेकिन मानव ने यह कर दिखाया। किसी ने सोचा था कि हम चांद की सतह को छू लेंगे, लेकिन नील नील आर्मस्ट्रॉन्ग ने कर दिखाया। किसी ने सोचा था कि हम अंतरिक्ष में जाके देखेंगे? नहीं सोचा था, लेकिन मानव ने असंभव कार्य को भी संभव करके दिखाया है। तो यह भी संभव है कि वहाँ पे शहर बस जाए। लिखेंगे हाँ, यह संभव है, क्योंकि मानव ने असंभव कार्य को भी संभव करके दिखाया है। भले ही वहाँ ऑक्सीजन ना हो, पानी ना हो, फिर भी यह हो सकता है, संभव है। क्या तुम भी चांद पर जाकर बसना चाहोगे? यहाँ लिखिए, अगर यह संभव हो तो मैं ज़रूर जाकर बसना चाहूँगा।
ठीक है, बसना नहीं तो एक बार घूम के जरूर आइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पता करो चांद पर अब तक कितने लोग गए हैं। तो यहाँ लिखिएगा, अब तक चांद में ग्यारह लोग गए हैं, जिसमें प्रथम व्यक्ति नील आर्मस्ट्रॉन्ग, दूसरे व्यक्ति बज एल्ड्रिन थे। ये आपको लिख लेना है। चलिए बच्चों, ये थे प्रश्न उत्तर पाठ अट्ठारह अंतरिक्ष से। आशा करता हूँ कि आपको ये प्रश्न उत्तर समझ में आए होंगे। किसी और प्रश्न पूछना है, किसी को कोई प्रश्न पूछना है तो आप लोग कमेंट कीजिएगा, और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक से ज़रूर कीजिएगा। Thank you बच्चा, मिलते हैं अगले वीडियो में, उसमें हम लोग करेंगे पार्ट उन्नीस के प्रश्न उत्तर। ठीक है, आपको जिसमें पढ़ना है पुरानी इमारतें, आप लोग एक बार उस पाठ को पढ़ कर आइएगा। धन्यवाद।